NSUI के राष्ट्रीय अध्यक्ष वरुण चौधरी शनिवार को जयपुर पहुंचे। यहां पर उन्होंने संगठन के विभिन्न कार्यक्रमों में हिस्सा लिया। सुबह साढ़े ग्यारह बजे चौधरी जयपुर एयरपोर्ट पर पहुंचे, जहां पर संगठन के कार्यकर्ताओं ने इनका बहुत ही अच्छी तरीके से स्वागत किया। सैकड़ों की संख्या में एयरपोर्ट पर मौजूद छात्रों और छात्र नेताओं ने फूल माला पहनाकर, बुके देकर उनका जबरदस्त स्वागत किया। मीडिया से बात करते हुए राष्ट्रीय अध्यक्ष वरुण चौधरी ने कहा कि प्रदेश में जैसे ही बीजेपी सत्ता में आई है, वैसे ही धरने शुरू हो गए। बीजेपी जिन मुद्दों पर विपक्ष में रहते हुए बोली, अब वे ही वर्ग महिला और युवा सड़क पर आंदोलन कर रहे हैं। ऐसे ही बीजेपी सरकार विफल हो रही है। चौधरी ने कहा कि अब वे दोबारा से छात्र संघ चुनाव कराने के लिए भी आंदोलन करेंगे। जब कांग्रेस सत्ता में थी तब चुनाव बंद कराने पर ही NSUI ने जबरदस्त विरोध किया था। अब सरकार विपक्ष की है तो प्रदेश के तमाम छात्र NSUI के साथ सड़कों पर उतरेंगे। चौधरी ने कहा कि छात्र राजनीतिक कुशल राजनीतिज्ञ बनाने का पहला सीढ़ी होता है। यहीं से देश प्रदेश के बड़े-बड़े राजनीतिज्ञ मिले हैं। अब जब छात्र ही राजनीति नहीं करेंगे तो क्या अंबानी अडानी राजनीति करेंगे? अब देश के सभी विश्वविद्यालय के छात्र आंदोलन करेंगे। नौजवानों को काम और उनके हित के लिए अब NSUI भी लड़ाई लड़ेगा। बीजेपी सरकार ने सत्ता में आते ही युवाओं के सपने तोड़ने का काम किया। तो चलिए सुनते हैं कि और वरुण चौधरी ने क्या कुछ कहा।
उसको स्क्रैप करें, उसको वापस ले, वरना जब तक हम देश के तमाम विश्वविद्यालयों में जन आंदोलन जारी रखेंगे।
युवाओं को क्या संदेश, युवाओं को क्या, क्या संदेश देंगे आप?
युवाओं का संदेश, मेरे तो जो NSUI के कार्यकर्ताओं को तो ये संदेश है कि मजबूती से यूनिवर्सिटी के अंदर हमें डट जाना है। और जिस सरकार ने सबसे पहले आक्रमण छात्रों के साथ करा था, नौजवानों के साथ जो आक्रमण वो कर रही है, नौकरी का आपको देश में बेरोजगारी की हालत आपको पता है, तो उनको छात्रों को, नौजवानों को न्याय दिलाने का काम NSUI करेगी और हमारे तमाम छात्र करेंगे। और मेरी आम छात्रों और छात्राओं से भी अपील है कि हमारे जन आंदोलन में हमारा साथ दें और इस सरकार को भगाने का काम करें।
लोकसभा का चुनाव निकट है, कितने टिकट मांगेंगे NSUI के लिए आप?
आप देखिए, तमाम आपके हमारे जो हैं पूर्व मुख्यमंत्री रहे, जितने तमाम लोग हैं, इसमें गिनती नहीं है, आप खुद समझेंगे 99% लोग NSUI और यूथ कांग्रेस के हमारे आज के भी इस संगठन में आप खुद देखेंगे।
आपने भी बताया निर्मल ज्वाइन कर रहे हैं, निर्मल के साथ और भी लोग ज्वाइन कर रहे हैं।
हाँ, निर्मल के साथ हमारी तमाम जो निर्मल की टीम है और, और भी जो छात्र छात्राएं हैं वो हमें आज ज्वाइन करने जा रहे हैं हज़ारों की संख्या में।
सर, बीजेपी, बीजेपी सत्ता में आते ही धरने प्रदर्शन शुरू हो गए राजस्थान में, क्या कहेंगे?
नहीं, धरने प्रदर्शन नहीं, आपने देखा होगा बीजेपी ने युवाओं का सपना तोड़ने का काम देश में करा है। वही अब मुझे लगता है राजस्थान के नौजवानों को लगने लगा है कि यहाँ पे भी बीजेपी की सरकार आ गई है तो उनका सपना टूटना निश्चित है, तो इसलिए वो जन आंदोलन पर निकल पड़े हैं।
सर, मैंने पहले भी पूछा चुनाव के लिए क्या कुछ, छात्र संघ चुनाव के लिए क्या कुछ मांग करने से पीछे भी मांग की है सर, उसको लेकर
हम मांग करते हैं छात्र संघ चुनाव की, पहले ही मांग करी है हमने, मांग करी है, अब हम और मजबूती से मांग करेंगे छात्र संघ चुनाव होना चाहिए।
ना।
जब छात्र राजनीति नहीं करेगा तो छात्र रा-, राजनीति करेगा कौन? अडानी और अंबानी राजनीति करेंगे अगर छात्र राजनीति नहीं करेगा तो।
लेकिन बंद करने वाली तो आपकी सरकार है।
नहीं, हमने उस समय भी विरोध करा था, क्या परिस्थिति थी मुझे नहीं पता, अब हम पूरा इसका विरोध करेंगे। उस टाइम भी हमारे NSUI के लोगों ने विरोध करा था, बेशक हमारी सरकार ने बंद करा, लेकिन हम लोगों ने इसका विरोध जब भी करा था कि अभी ये छात्र संघ चुनाव होने चाहिए।
आज के लिए बस इतना ही। ऐसे न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल द नगरी मीडिया के साथ। धन्यवाद।